हाय एवरीवन, तो आज के एडिटोरियल में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे फ्यूल प्राइस फिर से बढ़ना स्टार्ट हो गए हैं, पाँचों राज्यों के चुनाव खत्म हो गए हैं और अब गवर्नमेंट के पास किसी भी प्रकार का कोई कारण बचा नहीं है। इंटरनेशनल मार्केट में आग लगी हुई है क्रूड क्रूड ऑयल की प्राइस में। तो यहाँ पर प्राइस बढ़ना एक स्वाभाविक सी व्यवस्था है, या क्योंकि यहाँ पर जो हमारा पेट्रोल और डीजल का जो मार्केट है वो क्या है, फ्रीडम है या फ्री मार्केट है। तो यहाँ पर इस प्राइस का बढ़ना हमारे लिए कोई नई बात नहीं होगी। तो स्टार्ट करते हैं, इसी चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया, किया हो तो please hit the subscribe button and also our Telegram channel, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां पर आप इस एडिटोरियल की पीडीएफ आपको वहां मिल जाएगी। वहां आप आराम से इस एडिटोरियल को अपने हिसाब से पढ़ सकते हो, अपने हिसाब से बुक ऐप देख सकते हो, ईच एंड एवरीथिंग, मतलब आप अपने पेस के हिसाब से चीज़ों को देख सकते हो। और आगे आने वाले कोई भी वीडियो की जो पीडीएफ है वो आपको वहाँ पर ईजिली मिल जाएगी। और हाँ, अगर आप unacademy पे सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो आप कूपन कोड यूज़ कर सकते हो S H R I N A T H और यहाँ पर ten, S H R I N A T H ten आप कूपन कोड यूज़ करके जो भी जब आप सब्सक्रिप्शन ले रहे होगे उस समय जो भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चल रहा होगा वो आपको मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज के एडिटोरियल को। यहाँ पर बोल रहा है Freeze आउट, मतलब इतने दिनों से जो फ्रीज थे पेट्रोल और डीजल की प्राइस वो क्या हो चुकी हैं, आउट हो चुकी हैं। Routinely freezing fuel prices is an unfair and distortionary poll ploy. तो यहाँ पर जो रूटीनली गवर्नमेंट क्या करती है कि जो पेट्रोल डीजल के प्राइस हैं उनको क्या कर देती है, फ्रीज कर देती है। ये एक अनफेयर और डिस्टॉर्शनरी चुनावी क्या है, चुनावी टैक्टिक कह सकते हो आप, चुनावी टैक्टिक्स है, ठीक है। On Tuesday after possibly the longest pause of 137 day in India's retail fuel price in recent year, oil marketing company raise petrol and diesel price by about 80 पैसे अ लीटर। तो यहाँ पर लगभग 137 दिन के बाद जो ऑयल कंपनियां हैं उन्होंने अपनी प्राइस लगभग 80 पैसे पर लीटर उन्होंने बढ़ा दी है। Following up similar increase on Wednesday, और वेडनेसडे भी को भी हमें ये सिमिलर इंक्रीज देखने को मिला। और यहाँ पर पॉसिबली अगर देखा जाए तो ये सबसे लंबे समय तक जो ऑयल एंड डीजल के प्राइस हैं वो क्या रहे, स्थिर रहे अकॉर्डिंग टू, क्योंकि अब 137 डे तक स्थिर रहना ये बहुत बड़ी बात है। और जब और बड़ी बात है जब इंटरनेशनल मार्केट में आग लगी पड़ी हो क्रूड ऑयल की प्राइसेस में। अब फिफ्टी ईयर रुपये fifty hike was also affected in domestic cooking gas price. तो यहाँ पर जो घरेलू गैस की जो प्राइस है उस पर भी लगभग पचास रुपये की हाइक हमें देखने को मिली है। Fuel price were last tweaked in November 2021 following the Deepavali eve cut in petrol and diesel excise duty. तो यहाँ पर अगर हमें देखने को मिला कि जो फ्यूल प्राइस में बढ़ोतरी या घटोतरी जो भी हमें बदलाव देखने को मिला वो हमें नवंबर 2021 में देखने को मिला था।
और फिर उसके साथ ही दीपावली की ईव मतलब दीपावली की पूर्व संध्या पर गवर्नमेंट ने क्या किया था, एक्साइज ड्यूटी क्या कर दी थी, कम कर दी थी लोगों को राहत देने के लिए। द इंटर इंटररेग्नम, इंटररेग्नम मतलब होता है दो समय अंतरालों के बीच के समय को आप एक बोलते हैं interregnum. Between then and now, तो मतलब उस समय और इस समय के बीच का जो समय अंतराल था उसमें क्या क्या हुआ। Coinciding with with the five assembly election battle also witnessed the sharpest spike in global crude oil price among the recent instance of price freeze in India deregulated petroleum product market. तो यहाँ पर हमें दो चीज़ें देखने को मिली इन समय अंतरालों के बीच। पहली चीज़ तो ये थी कि दूसरा कि चुनाव था, पांच राज्यों में चुनाव हुआ, और दूसरी और प्रमुख बात ये थी कि रसिया और यूक्रेन के बीच जो युद्ध हुआ उसके कारण जो हमें ग्लोबल क्रूड ऑयल की प्राइस है वो हमें देखने को मिली। लेकिन जो इंडिया का डीरेगुलेटेड मार्केट है, डीरेगुलेटेड मतलब गवर्नमेंट का कोई हस्तक्षेप ना हो जिस मार्केट में, पेट्रोल डीजल के मार्केट में गवर्नमेंट का कोई हस्तक्षेप नहीं रहता, फिर भी हमें इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल के प्राइस इतने ज़्यादा होने के बावजूद भी हमें यहाँ पर जो प्राइस है वो क्या मिली, स्थिर मिली, हमें फ्रीज मिली, मतलब हमारे मार्केट में प्राइस नहीं बढ़ी। तो ये एक देखने वाली बात है। From around seventy three dollar a barrel on November four, crude price are now around one hundred ten after shooting past one hundred thirty immediately after Russia's invasion of Ukraine. तो यहाँ पर जो क्रूड ऑयल की प्राइस है वो लगभग सेवेंटी थ्री डॉलर से एक सौ दस डॉलर पर पहुँच गई और एक समय तो एक सौ तीस डॉलर पर भी पहुँच गई थी। और ये सब हुआ क्या, कब? ये तुरंत उसके बाद हुआ जब रसिया ने इन्वेजन किया यूक्रेन का। इस इन्वेजन शब्द का आप एक मतलब समझिए, ये सभी लोग इन्वेजन बोलते हैं, लेकिन रसिया इसको क्या बोलता है, एक मिलिट्री ऑपरेशन बोलता है और बोलता है कि लुहांस्क और डोनेस्क की रक्षा के लिए हमने मिलिट्री ऑपरेशन चलाया है। कहाँ पर? यूक्रेन के अंदर। Ordinarily oil marketing companies reset retail price based on average of the previous 15 day global price for their preferred basket of the crude. तो यहाँ पर ऑर्डिनरी सामान्यतः अगर देखें तो जो ऑयल मार्केटिंग कंपनियां हैं वो क्या करती हैं कि 15 दिन का एक एवरेज निकालती हैं कि 15 दिन की जो प्राइस है उसका एवरेज क्या है, और साथ ही साथ ये भी देखती हैं कि उनकी बास्केट में कितना क्रूड ऑयल पड़ा है और उस क्रूड ऑयल को उन्होंने कितने में ख़रीदा। इन सब कैलकुलेशन के बाद क्या करती हैं ऑयल कंपनियां, क्रूड ऑयल का प्राइस पर डे क्या करती हैं, निर्धारित करती हैं। The government has distance itself from fuel pricing decision asserting There was no official directive to keep price down. तो यहाँ पर गवर्नमेंट खुद को अलग थलग करती है और कहती है कि भैया हमारा कोई डायरेक्ट हस्तक्षेप नहीं है कि हम प्राइस को कम करवा सकें। There is no evidence, क्योंकि कभी-कभी जब लोग बोलते हैं ना कि पेट्रोल और डीजल की प्राइस इतनी बढ़ गई, तो गवर्नमेंट उस समय ये दलील देती है कि भैया हमने इंटरनेशनल मार्केट से जोड़ दिया है पेट्रोल डीजल को, अब वो अगर वहाँ बढ़ेगा तो यहाँ पर भी बढ़ेगा। और हाँ, डीरेगुलेटेड मार्क डीरेगुलेट मार्केट का मतलब भी यही होता है। There is no evidence that oil firm had built up such a large strategic reserve at earlier price that they did not need to react to an over 50% cost surge for commodity whose demand is made largely through the import. तो यहाँ पर ये चीज़ भी हमें देखने को नहीं मिली कि भाई हमारी ऑयल कंपनियाँ हैं, उन्होंने क्या किया होगा कि जो पुराने प्राइस टैग पर क्रूड ऑयल परचेस कर लिया और उसका भंडारण इस लेवल पर कर लिया कि इंटरनेशनल मार्केट में लगभग 50% बढ़ने के बाद भी उन्होंने इंडियन मार्केट में जो पेट्रोल और डीजल की प्राइस है उसको रत्ती मात्र भी नहीं बढ़ाया। तो ये कैसे हो सकता है, जबकि हमें इस प्रकार का उनके पास कोई भंडारण भी देखने को नहीं मिला। तो ये भी देखने वाली बात है। और जब और देखने वाली बात है कि एक ऐसी चीज़ जो यहाँ की भारत की ऑयल मार्केटिंग कंपनियाँ खुद प्रोड्यूस नहीं करती, उसका मोस्टली क्या करती हैं, इंपोर्ट करती हैं। इंपोर्ट करने का मतलब ये है कि फिर वो इंटरनेशनल मार्केट पर ही उनको परचेस करना पड़ेगा अगर उनको कमी होगी। तो ये एक बड़ी चौंकाने वाली बात है कि आपने इंपोर्ट किया, इंपोर्ट किया तो नो डाउट आपने इंटरनेशनल मार्केट पर इंपोर्ट किया होगा। जब इंटरनेशनल मार्केट पर इंपोर्ट किया होगा तो आपने यहाँ पर प्राइस उसके क्यों नहीं बढ़ाए, कैसे नहीं बढ़ाए, आखिरकार क्या था? तो ये इस पर प्रश्न चिन्ह कर रहे हैं। The price hike in small doses have begun only after the government formation in poll-bound state make it abundantly clear that none than being from the majority owner of the state-run oil player has got them into the swelling higher cost, compelling private player to follow the suit to compete. तो यहाँ पर इन सब चीज़ की जो प्रश्न है उसका उत्तर सिर्फ एक ही है, वो क्या है कि जो पांच राज्यों में चुनाव थे उन चुनाव के चलते इन ऑयल कंपनियों को थोड़ा सा कुहनी मतलब थोड़ा सा बोला गया होगा स्पष्ट रूप से कि भाई आप प्राइस को क्या करो, कम रखो, ठीक, प्राइस को सोलो मतलब निकल मतलब प्राइस को आप कम रखो और जो भी ज़्यादा कॉस्ट है उसको क्या करो, बियर करते रहो, तभी ये चीज़ हो सकती है। नहीं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि इंटरनेशनल मार्केट में इतना प्राइस बढ़ गया और आपने यहाँ पर इंडियन मार्केट में प्राइस नहीं बढ़ाया। और फिर प्राइवेट प्लेयर की बात करें तो उन्हें तो भाई कम्पीट करना था। अगर आपके पास दो पेट्रोल पंप है, एक प्राइवेट है एक सरकारी, सरकारी पेट्रोल पंप पे अगर आपको सौ रुपये लीटर पेट्रोल मिल रहा है और अगर मान लो प्राइवेट वाला इंटरनेशनल मार्केट से रेगुलेट करके उसको डेढ़ सौ रुपये कर लेता तो आप किसके पास भराने जाते? नो डाउट आप सरकारी पेट्रोल पंप पर ही जाते। इवन अगर दो रुपये का भी डिफरेंस हो तब भी आप कहाँ जाओगे? सरकारी, मतलब जिस पेट्रोल पंप पर प्राइस कम होगी। It doesn't mean कि सरकारी प्राइवेट। तो प्राइवेट कंपनियों ने भी अपने दाम इसलिए नहीं बढ़ाए क्योंकि इस गवर्नमेंट कंपनियों ने अपने दाम नहीं बढ़ाए थे। Holding free market price hostage electoral politics deploy ever so often in recent year, including the last time these five states went on poll and the 2000 Lok Sabha campaign is politically unfair, economically untenable and reflect an extremely cynical state machinery deployment tactic. तो यहाँ पर जो होल्डिंग फ्री मार्केट प्राइस, मतलब जो ऐसा मार्केट जो फ्री मार्केट है, मतलब जो इंटरनेशनल मार्केट से रेगुलेट होता है, उसके प्राइस को आप होल्ड कर लेना, ये एक प्रकार से आप जो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स है, मतलब जो लोकतांत्रिक राजनीति है, उसको क्या कर लेते हो, हॉस्टेज बना लेते हो, डिप्लॉय हो। और ये चीज़ आपको बार बार देखने को मिली। आपने हाल ही में इन पांच राज्यों के चुनावों में देखी और 2019 में लोकसभा के कैंपेन के थ्रू भी इस चीज़ को आपको देखने को मिला होगा। तो ये राजनीतिक रूप से अनफेयर है, इकोनॉमिक आर्थिक रूप से भी ये क्या है, सही नहीं है। रिफ्लेक्ट एंड एक्सट्रीमली, और यहाँ से ये रिफ्लेक्ट होता है कि आपकी जो मशीनरी है, स्टेट मशीनरी, मतलब जो सरकार की जितनी भी मशीनरी है वो आप लगा देते हो इस टैक्टिक को इस्तेमाल करने के लिए। The bulk diesel price have been raised by 25 per litre 122 indicated that several more hike are in offing to close the gap between the cost and pump price. तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि जो थोक डीजल आप खरीदते हो, खरीदती हैं कंपनियाँ, या जो पेट्रोल पंप वाले खरीदते हैं, वो लगभग उनको पच्चीस रुपये बढ़कर एक सौ बाईस रुपये में मिल रहा है। ठीक है, अब अगर इतने बड़ी, इतने बड़े अमाउंट में पेट्रोल मिल रहा है और आपको वो दे कितने में रहे हैं, डीजल की बात कर रहे हैं, सॉरी पेट्रोल नहीं डीजल की बात कर रहे हैं, आपको वो दे कितने हैं, सौ रुपये में या नब्बे रुपये में, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, पता नहीं है कि कितने पर चल रहा है, लेकिन वो लगभग इसी के अराउंड दे रहे हैं। तो अब ये जो गैप है इसको फिल करने के लिए वो आपको आने वाले समय में बार बार आपको हाई देखने को मिलेगा। Inflation already above the comfort level may rise further and government may intervene with more duty cut at some point. तो यहाँ पर इन्फ्लेशन, महंगाई बढ़ने वाली है, वो भी कंफर्ट लेवल से, जिसमें हमने पिछले कुछ दिनों में हमने एक या दो, अगर मुझे जहाँ तक सही याद है तो कम से कम दो एडिटोरियल तो हमने डिस्कस किए ही हैं, जिसमें हमने इन्फ्लेशन को डिटेल डिस्कस किया है। उसमें हमने बताया है कि आरबीआई ने का जो पैमाना है कि इन्फ्लेशन फोर परसेंट से सिक्स परसेंट के बीच में रहनी चाहिए, लेकिन वर्तमान जो इन्फ्लेशन है वो सिक्स परसेंट को भी क्रॉस कर चुकी है। तो इनका कहना यही है कि जो इन्फ्लेशन है वो ऑलरेडी एबव है, मतलब ऑलरेडी किससे ऊपर जा चुकी है, जो कंफर्ट लेवल है, जो गवर्नमेंट ने कंफर्ट लेवल तय किया था six percent, may rise further and government may intervene with more duty cut. तो यहाँ पर अगर पहले ही ऊपर जा चुकी है, फिर से अगर और ऊपर गई तो गवर्नमेंट अपनी ड्यूटी कट करके सम पॉइंट को मैनेज करने की कोशिश करेगी। But the there are large red flag to fret about, लेकिन यहाँ पर और बड़ा रेड फ्लैग अभी वेट कर रहा है। No sane global investor will bid for Bharat Petroleum Corporation Limited for instance pricing freedom is effectively curtailed after an Election Commission of India briefing. तो यहाँ पर कोई भी इन्वेस्टर भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन में इन्वेस्ट भी नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि जो भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की जो फ्रीडम है, किस किस चीज़ की फ्रीडम, कि वो प्राइस को खुद अपनी आज़ादी से रेगुलेट करे। और जैसा कि गवर्नमेंट क्लेम भी करती है कि जो भारत का पेट्रोल और डीजल वाला मार्केट है वो क्या इंटरनेशनल मार्केट से रेगुलेट होता है, लेकिन एक सौ सैंतीस दिन तक जब फ्रीज हो जाता है पेट्रोल डीजल तो इस चीज़ पर क्वेश्चन मार्क खड़ा होता है। और जो इन्वेस्टर है बाहर वाला वो इस चीज़ को देखेगा कि जैसे ही इलेक्शन कमीशन की जब ब्रीफिंग होती है क्यों ही क्या हो जाती है, इन कंपनियों को एक बहुत बड़े अमाउंट में लॉस झेलना पड़ता है। क्योंकि आप वर्तमान कंडीशन को अगर देख रहे होगे तो कहाँ तिहत्तर डॉलर प्रति बैरल जो क्रूड ऑयल था वो लगभग एक सौ दस बैरल डॉलर प्रति बैरल पहुँच गया। तो इन दोनों के बीच का जो कॉस्ट है वो कौन बियर कर रहा होगा? नो डाउट वो कंपनियाँ ही बियर कर रही होंगी, क्योंकि यहाँ पर आपने जो रिटेल मार्केट उसमें तो आपने प्राइस बढ़ाई नहीं। तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टर भी ये देखता है कि अगर जिस कंपनी को ज़्यादा घाटा झेलना पड़ रहा है उसमें वो इन्वेस्ट क्यों करे। और तब और झाट जैसे ही इलेक्शन कमीशन कोई चुनाव की घोषणा करता है तब इन पेट्रोल डीजल वाली कंपनियों को घाटा होना स्वाभाविक देखने को मिलेगा, मतलब इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस नहीं जागेगा। This practice warrant wider concert consternation, मतलब not only because it undermine level playing electoral field in favour of the ruling dispensation but also open the door for more such creeping dictate or deviation from policy position for temporary gain in voter perception. तो यहाँ पर ये जो प्रैक्टिस हो गई है कंटिन्यूसली इस चीज़ की हो जा हो गई है, ये एक बड़ा बड़ी ही एक कॉन्सर्टनेशन पैदा कर देगी, एक आतंक टाइप की पैदा कर देगी, एक भय पैदा कर देगी लोगों के। ये सिर्फ इसलिए पैदा नहीं कर देगी कि आप इलेक्ट मतलब इन सब चीज़ों को अंडरमाइन कर दे तो सिर्फ रूलिंग पार्टी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए चुनावों के अंदर, बल्कि इस चीज़ के द्वार ओपन कर देगी कि जो भी पार्टियां हैं आगे आने वाले चुनाव में, जो भी पार्टियां जिन राज्यों में हैं वो इस प्रकार की चीज़ों को बार-बार क्या करेंगी, टेम्परेरी गेन के लिए इस टाइप की टैक्टिक यूज़ करेंगे। अब आप सोचो एक सौ सैंतीस दिन तक अगर प्राइस कोई ना बढ़ाए तो कहीं ना कहीं वो लॉस उस कंपनी को कितना बड़ा लॉस हुआ हुआ, कितने हज़ारों लीटर डीजल पेट्रोल यहाँ पर सेल कर दिया होगा एक सौ सैंतीस दिन के अंदर, और उन सब का जो लॉस है वो कितना बड़ा होगा। तो यहाँ पर इनका कहने का मतलब है कि ये चलो ठीक है, ऐसा नहीं है कि जो रूलिंग पार्टी के लिए अभी आपने कर दिया तो उसके लिए फ़ायदा पहुँच गया, कहीं ये व्यवस्था ना बन जाए आगे आने वाले समय में, तो फिर क्या होगा, इन कंपनियों की हालत बहुत बुरी हो जाएगी, क्योंकि हमारे देश में हर छः महीने सात महीने के अंदर कहीं ना कहीं किसी न किसी राज्यों के चुनाव होते ही रहते हैं। Just as mysterious fuel pricing decision have become par of course, the transient departure from state policy can also become government habit. तो जैसे कि ये फ्यूल प्राइस के अंदर हुआ कि फ्यूल प्राइस को गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, स्थिर कर दिया और यहाँ पर चुनावों को देखते हुए उसने फ़ायदा पहुँचा लिया। तो ऐसे ही और जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है उस चीज़ को भी जो गवर्नमेंट है उनको रेगुलेट करने के लिए या कुछ ऐसी पॉलिसी लाएंगी चुनावी समय में कि गवर्नमेंट को फ़ायदा हो जाए, तो वहाँ पर भी ये चीज़ें कहीं ना कहीं हैबिट ना बन जाए। ये चीज़ देखने को वाली बात है कि जब चुनाव आए तो गवर्नमेंट ने कोई ऐसी स्कीम निकाल दी जिस प्रकार से ये फ्यूल प्राइस को क्या कर देते हैं, फिक्स कर देते हैं, उसी प्रकार से कोई अलग पॉलिसी निकाल दी और जैसे ही चुनाव ख़त्म हो गए तो वो चीज़ें बंद हो गई। While the government are obviously tempted to create optics of benevolence toward the common voter, the ESI need to rise up to take firm stand on reversal or deferral of the routine decision in poll season. तो यहाँ पर ये तो चलो ठीक है, ये जो वोटर्स हैं उनको के लोभ लुभावन के लिए तो ये चीज़ें गवर्नमेंट क्या करती हैं, इस प्रकार की पॉलिसी लाती हैं, इस प्रकार की फ्यूल प्राइस को क्या कर देती हैं, स्थिर कर देती हैं। लेकिन ये चुनाव आयोग को, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को इस चीज़ को क्या करना चाहिए, एड्रेस करना चाहिए कि जो पॉलिसी आपने बनाई या जो पॉलिसी आपने चुनाव के तहत, ये मुख्यतः क्रूड ऑयल और पेट्रोल डीजल के उस पर ही पॉइंट आउट कर रहे हैं कि जो चुनावों के बीच में जो आपने फ्यूल प्राइस, पेट्रोल डीजल के प्राइस को फ्रीज रखा, वो चुनावों के बाद आपने बढ़ाना क्यों स्टार्ट कर दिया। इनका एक सीधा सा क्वेश्चन ये है। तो इनका कहना है कि भाई इलेक्शन कमीशन को इस बारे में संज्ञान लेना चाहिए, इस चीज़ को एड्रेस करना चाहिए और एक डिसीजन लेना चाहिए गवर्नमेंट, ये जो राज्य सरकारें हों, केंद्र सरकारें हों, ये इस प्रकार का जो कहना चाहिए लोक लुभावन पॉलिसी ना लाएं, और अगर लाएं तो उस चीज़ को कंटिन्यू करें, ऐसी पॉलिसी लाएं जो उस चीज़ को कंटिन्यू करें, ऐसा ना हो कि वो सिर्फ चुनावी सरगर्मियों के बीच में ही उस पॉलिसी का महत्व हो। तो ये पूरा एडिटोरियल इसी बारे में था कि आखिरकार अगर आप किसी चीज़ को लाते हो तो प्रॉपर लाओ, ऐसा नहीं कि चुनावी चुनाव चल रहा था और एक ऐसा मार्केट जो मार्केट फ्री था, रेगुलेट होता था इंटरनेशनल मार्केट से, उस मार्केट में आपने खुद के हस्तक्षेप से उस मार्केट की प्राइस आपने स्थिर की और आपको जब चुनावी फ़ायदा हो गया तो फिर से आपने प्राइस बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। So thank you for this editorial, thank you for today.